Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter Everyday. प्यारे दोस्तों, आज हम बात करेंगे कुछ Important Topics की। कानपुर यूनिवर्सिटी में जो पेपर सेकंड है आपका, पाठ्यक्रम विकास एवं आकलन, ठीक है, जिसको हम इंग्लिश में करिकुलम डेवलपमेंट एंड असेसमेंट के नाम से भी जानते हैं। फर्स्ट पेपर आपका, जिसके मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता चुका हूँ, Important Topics बता चुका हूँ, जहाँ से मोस्टली क्वेश्चंस घुमा फिरा करके पूछ ही लेता है। ऐसे टॉपिक्स पेपर फर्स्ट के मैं बता चुका हूँ और आज टर्न है पेपर सेकंड का, ठीक है। तो पेपर सेकंड जो है आपका है, ए, मेरे पास ये पेपर है 2020 में जो क्वेश्चन पेपर आपका पूछा गया था, इसको भी लास्ट में थोड़ा देख लेंगे कि किस प्रकार से क्वेश्चंस पूछे गए थे। इसको भी लास्ट में एक बार नज़र डाल लेंगे इस पर भी। बाकी इसकी पीडीएफ मैं दे चुका हूँ टेलीग्राम चैनल पर और वहाँ से आप इसको देख सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये आपका पेपर सेकंड है, करिकुलम डेवलपमेंट एंड असेसमेंट, पाठ्यक्रम विकास एवं आकलन। सो प्यारे दोस्तों, कुछ ऐसे Main Topics की हम बात करेंगे जो बहुत ही बेहतरीन टॉपिक्स हैं, जहां से मोस्टली क्वेश्चंस पूछ ही लिया जाता है, ठीक है। और बाकी आप स्वयं एक टीचर हैं, सब कुछ इंपॉर्टेंट है और कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। ये तो कहाँ से क्वेश्चंस निकल करके आ जाता है कोई नहीं जानता है। बाकी एक आइडिया होता है और एक गेस हम लोग कर सकते हैं बीइंग अ टीचर कि कहाँ से क्वेश्चंस मोस्टली पूछे जाते हैं। हम उस बेस पे बताते हैं कि पहले ये देखते हैं कि कहाँ से क्वेश्चंस कई बार पूछा गया है, वही टॉपिक हम इम्पोर्टेंट मानते हैं। तो बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही अच्छे टॉपिक्स मैं आपको डायरेक्ट बुक से यूनिट के अकॉर्डिंग बता देता हूँ, यूनिट बाय यूनिट कि किस यूनिट में कितना इंपॉर्टेंट है, क्या क्या आपको पढ़ना है। आप बस उसको वेल रीड अच्छे से पढ़ लीजिए। और बाकी अगर आपने अभी तक मेरा वो वीडियो ना देखा हो कि B.Ed की कॉपी कैसे लिखनी है, तो वो वीडियो एक बार देख लीजिए, आपको पूरा अनुमान हो जाएगा कि आपको कॉपी कैसे लिखनी है, टाइम कैसे मैनेज करना है। बाकी और कुछ बेहतर करने के लिए मैं अगला वीडियो बना दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का एक बेहतरीन video. So my dear friends, देखिए ये आपके सामने बुक है पाठ्यक्रम विकास एवं आकलन की, करिकुलम डेवलपमेंट एंड असेसमेंट, ठीक है। और ये क्वेश्चन पेपर है 2020 का। मैं एक वीडियो मैंने बनाया था, उसमें सभी क्वेश्चन पेपर्स को डिस्कस किया हुआ है, सारे क्वेश्चन पेपर उसमें हैं। और इस क्वेश्चन पेपर को भी लास्ट में एक बार नज़र इस पर डाल लेंगे, इसको एक बार देख लेंगे, ठीक है। ये 2020 में जो क्वेश्चन पेपर आया था, तो इसको आप लास्ट में देख लीजिएगा, क्योंकि आपने B.Ed फर्स्ट ईयर का एग्जाम दिया नहीं है तो आपको इतना नॉलेज नहीं है, ठीक है। मैं इसको लास्ट में समझा दूंगा। तो पहले इसकी बात कर लेते हैं Important Topics की। आप पेन कॉपी साथ में लेके बैठिए ताकि जो Important Topics हैं उनको आप नोट करते चलें, क्योंकि शायद बुक नहीं होगी आपके पास। तो ये बुक है मेरे पास, ठीक है। ये आपका पेपर सेकेंड होगा।
बाकी पेपर कब होगा, क्या होगा, यूनिवर्सिटी ने बिल्कुल कतई कसम खा रखी है कि बताएंगे नहीं अभी। My dear friends, unit wise मैं बता देता हूँ कि कौन-कौन से टॉपिक्स जो बहुत ही अच्छे हैं और बहुत बेहतरीन हैं, आप इन्हीं को पढ़िएगा अगर आ, क्योंकि आपके पास टाइम कम है। देखिए, because of जो बुक है हमारी, यही पाठ्यक्रम पे बेस्ड है पूरी बुक, पूरी बुक पूरा ये जो, जो ये पूरी बुक है पाठ्यक्रम पे बेस्ड है। तो जाहिर सी बात है कि पाठ्यक्रम को हम बेहतरीन तरीके से जानेंगे, पाठ्यक्रम का अर्थ क्या होता है, उसकी प्रकृति क्या होती है, उसकी परिभाषाएं रटेंगे। पाठ्यक्रम की कम से कम दो तीन परिभाषाएं आप अच्छे से याद कर लें, क्योंकि पूरी बुक का निचोड़ इसी में है पाठ्यक्रम में। अभी मैं जो क्वेश्चन पेपर आपको दिखाऊंगा उसमें भी आप देखेंगे कि हर क्वेश्चन में पाठ्यक्रम से रिलेटेड ही पूछा गया है, पाठ्यक्रम जरूर पूछा गया है। तो पाठ्यक्रम जो है, पाठ्यक्रम की जो अवधारणा है, इसको आप जरूर पढ़ेंगे, पाठ्यक्रम का अर्थ पढ़ेंगे, उसकी प्रकृति को रीड कर लीजिए और परिभाषाएं रट लीजिए, बाकी आप रीड कर लीजिए, वेल तरीके से बेहतर कर पाएंगे। ठीक है, तो ये तो एक अच्छा इम्पोर्टेंट जो है हमारे सामने है। और बाकी आगे चलते हैं। पिछले साल 2020 में प्रच्छन्न पाठ्यक्रम पूछा गया था। ये जो प्रच्छन्न पाठ्यक्रम है ये 2020 में पूछा गया है। इसका मतलब ये है कि इस बार ये आएगा नहीं, इस बार आप कोर पाठ्यक्रम पढ़िए। ठीक है, कोर पाठ्यक्रम को रीड कर लीजिए, अच्छे से पढ़ लीजिए, प्रच्छन्न मत पढ़िएगा क्योंकि लास्ट ईयर आया हुआ है तो बहुत कम चांसेज हैं कि इसको इस बार रिवाइज करें। ठीक है, इसके बाद आ जाइए नेक्स्ट पॉइंट पे, प्रभावपूर्ण शिक्षण में पाठ्यक्रम की भूमिका। अगर इफेक्टिव टीचिंग जो है उसमें करिकुलम यानी डेवलप जो पाठ्यक्रम है उसका क्या रोल है, बहुत अच्छा टॉपिक है, जरूर पढ़िए। उसके बाद अगर इस टाइप से क्वेश्चन आपको इस बुक में क्या किसी भी बुक में मिल जाए तो उसको तुरंत पढ़ लेना जहाँ पे शिक्षक की भूमिका पूछ ले, क्योंकि शिक्षक की भूमिका क्वेश्चंस बहुत, क्वेश्चन बहुत आता है शिक्षक की भूमिका से रिलेटेड। पाठ्यक्रम विकास में शिक्षक की भूमिका वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। ठीक, इसी सब्जेक्ट में नहीं, किस कहीं पर भी अगर शिक्षक की भूमिका कहीं पर भी पूछी गई है तो उसमें शिक्षक की भूमिका को आप बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। बढ़ेंगे आगे। अब हमारे सामने है यूनिट सेकेंड, पाठ्यक्रम विकास के सिद्धांत, नियोजन, उपागम की बात की गई है इसमें। पाठ्यक्रम विकास, करिकुलम डेवलपमेंट, ये टॉपिक बहुत अच्छा है। पाठ्यक्रम विकास के सिद्धांत, इन सिद्धांत को आप जरूर पढ़ लीजिएगा, बाकी इस पे मैं एक वीडियो बना दूंगा, मैं आपको दिखा देता हूँ, उसको हम लोग खाली रीड कर लेंगे अच्छे तरीके से, बाकी रीडिंग में भी मैं उसको एक्सप्लेन कर दूंगा। और मैं एक बार दिखा देता हूँ, ज़रा नज़र डाल लीजिए इसके सिद्धांत हैं किस प्रकार से। ये है पेज नंबर थर्टी फोर पे देखिए, मैं आपको हर चीज़ की जड़ तक पहुंचाना चाहता हूं। जैसे ये चैप्टर है हमारे सामने पाठ्यक्रम विकास के सिद्धांत। अब इसमें जो है यहाँ पे ये तो सिद्धांत दिए गए हैं, पाठ्यक्रम विकास के प्रमुख सिद्धांत हैं, ये इसके सिद्धांत हो गए, ठीक है। अब इन्हीं सिद्धांत को जैसे छात्र केंद्रित पाठ्यक्रम है, इसकी बात की गई है, ठीक है। और इसके बाद दूसरा फिर इसको एक्सप्लेन किया गया है, फिर क्रिया केंद्रित सिद्धांत की बात की गई है, फिर समुदाय केंद्रित सिद्धांत की बात की गई है, और इसके अन्य सिद्धांत। तो जो एक मैं वीडियो बना दूंगा एक दो दिन में, उस उनमें इसको हम अच्छे से डिस्कस कर लेंगे, तो उसकी टेंशन आप मत लीजिए, सिद्धांत मैं आपको पढ़ा दूंगा, ठीक है। इसी को रीड कर लेंगे, बुक से ही रीड कर लेंगे, और रीडिंग में भी मैं आपको एकदम कतई बेहतरीन तरीके से समझा दूंगा। तो ये हो गया पाठ्यक्रम विकास के सिद्धांत, बहुत अच्छा टॉपिक है। फिर अब उसके बाद अब आपको आना है पाठ्यक्रम के प्रकार पर, ठीक है। पाठ्यक्रम के प्रकार पे आना है, पर, प्रकार को अच्छे से पढ़ना है, टाइप्स बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ने हैं। तो ये हो गई आपकी यूनिट सेकेंड। अब हम बात करेंगे यूनिट थर्ड की, पाठ्यक्रम विकास के निर्धारक एवं प्रतिमान। इसमें पाठ्यक्रम विकास के निर्धारक, ये एक अच्छा टॉपिक है, इसको हम अच्छे से पढ़ेंगे। नेक्स्ट, पाठ्यक्रम निर्धारकों के रूप में भारतीय संविधान में प्रदर्शित मूल्य। My dear friends, जो ऐसे स्टूडेंट हैं जो इंग्लिश से हैं तो उनके लिए नीचे इंग्लिश में लिखा हुआ है values enshrined in the Indian constitution as determinants of curriculum, ठीक है। तो आप नीचे इंग्लिश में रीड कर सकते हैं अगर आपको हिंदी समझ नहीं आती है तो, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट कॉल मैसेज करते हैं कि सर इंग्लिश में प्रोवाइड कराइए, तो my dear friends Hindi में अलग प्रोवाइड कराऊँ, इंग्लिश में अलग प्रोवाइड कराऊँ, बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, तो इसीलिए मैं बुक से समझा रहा हूँ। तो नीचे इंग्लिश लिखी हुई है। ये दो टॉपिक बहुत अच्छे हैं। अब हम पहुंच गए हैं यूनिट फोर्थ पे, पाठ्यक्रम विकास के मुद्दे एवं रुझान, इसी issues and trends in curriculum development. इसमें आप केंद्रीकृत और विकेंद्रीकृत पाठ्यक्रम को बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, क्योंकि प्रीवियस ईयर प्रीवियस ईयर में भी केंद्रीकृत पूछा गया है, तो इस बार विकेंद्रीकृत पूछा जा सकता है, ठीक है। प्रीवियस ईयर जो है क्वेश्चन में आया था केंद्रीकृत पाठ्यक्रम से आप क्या समझते हैं, ठीक है, और इसके गुण दोष बताइए। तो इस बार जो है केंद्रीकृत ना पूछ के विकेंद्रीकृत पूछेगा, ऐसा अनुमान है, ठीक है। और उसके बाद सूचना एवं संचार तकनीकी को आप अच्छे से पढ़ेंगे।
उदार शिक्षा और उपयोग, उपयोगिता, उपयोगितावादी शिक्षा, ये एक अच्छा टॉपिक है, इस पे मैंने वीडियो बनाया हुआ है। अगर आप डालेंगे उदार शिक्षा उपयोगिता शिक्षा बाई S.P.Singh डालेंगे तो तुरंत यूट्यूब पे आ जाएगा, ठीक है। ये मैंने इसका वीडियो दिया हुआ है, आप पढ़ सकते हैं, अच्छे टॉपिक हैं। तो इसमें यूनिट फोर्थ में एक पहला टॉपिक जहाँ से आप केवल विकेंद्रीकृत विकेंद्रीकृत पढ़ेंगे, क्योंकि केंद्रीकृत पूछा जा चुका है पिछले साल 2020 में, 21 में नहीं आएगा, ऐसा मेरा अनुमान है। सूचना एवं संचार तकनीकी पढ़ेंगे, उदार शिक्षा पढ़ेंगे, और फिर आता है पाठ्यक्रम में नैतिक शिक्षा और मूल्य शिक्षा का स्थान, बहुत अच्छा टॉपिक है, ठीक है, आप पढ़ेंगे। इसके बाद हम पहुंचेंगे यूनिट फिफ्थ पे, हम आ गए हैं, पाठ्यक्रम मूल्यांकन एवं आकलन। मूल्यांकन और आकलन से क्वेश्चन बहुत पूछता है, तो इसमें हम एक तो देखिए पाठ्यक्रम मूल्यांकन और आकलन की अवधारणा, आवश्यकता, महत्व, अर्थ, परिभाषा, जो कुछ मिले आकलन और मूल्यांकन से, ये आकलन और मूल्यांकन से संबंधित जो कुछ मिले उसको तुरंत पढ़ लेना। मैंने मूल्यांकन आकलन में अंतर बताया हुआ है, सब पढ़ाया हुआ है, आप देख सकते हैं। बाकी और मैं वीडियोस प्रोवाइड कराऊंगा इसके पेपर सेकंड के। सतत और सघन मूल्यांकन, इस पे मैंने वीडियो दिया हुआ है, बहुत अच्छा टॉपिक है, ठीक है, इतना आप पढ़ेंगे। और उसके बाद अब हम आ गए हैं यूनिट सिक्स पे, शिक्षा सांख्यिकी सांख्यिकी पे। अगर आपके पास टाइम है तो आप इन टॉपिक्स को पढ़ सकते हैं, और अगर आपके पास टाइम नहीं है, प्रॉब्लम है, ठीक है, तो फिर आप सहसंबंध को पढ़िए यहाँ से। ये एक अच्छा टॉपिक है, ये आपको ज़रूर पढ़ना है, इसमें आप कोई कंजूसी नहीं करेंगे। और बाकी आप चाहें तो इनको केंद्रीय प्रवृत्ति की माप और विचरणशीलता, ये अच्छे टॉपिक हैं, इनको भी आप पढ़ सकते हैं। बाकी इसको तो नहीं छोड़ेंगे आप, ठीक है, मेजर्स ऑफ कोरिलेशन। तो यहाँ से बस इतना ही था, ये टॉपिक्स थे जो मैंने आपको क्लियर करवाए हैं। अब हम लोग एक नज़र डालेंगे पेपर पे कि पिछले साल पेपर किस प्रकार से आया था। मैं पहले भी वीडियोस में बता चुका हूँ, लेकिन आज फिर इसको एक बार एक बार क्वेश्चंस केवल रीड करेंगे हम लोग, ठीक है। ये आपका को पेपर कोड है, BEd part second examination 2020, paper second है आपका, 80 नंबर का पेपर आपका आएगा, अगर यूनिवर्सिटी ने कोई कटौती नहीं की तो, क्योंकि मेरठ यूनिवर्सिटी ने पेपर को डेढ़ घंटे का किया है और 40 नंबर का पेपर उनको दे रहे हैं, तो अगर कोई कटौती नहीं हुई, पेपर पूरा हुआ तो 80 नंबर का पेपर आपका आएगा, ठीक है। बाकी अगर आपने पहले वीडियो देखा होगा तो आप सब समझ चुके होंगे। सेक्शन ए से आपके आठ क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। अब देखिए पहला क्वेश्चन है पाठ्यक्रम के क्षेत्र क्या हैं। फिर देखिए मैंने बताया था ना प्रच्छन्न पाठ्यक्रम पिछली बार पूछा गया है, आप इसको नहीं पढ़ेंगे, ठीक, ये नहीं आएगा। कोर पाठ्यक्रम पढ़ेंगे। पाठ्यक्रम के स्तर को ऊंचा करने के उपाय का वर्णन कीजिए, इंग्लिश में नीचे दिया हुआ है, आप वहाँ भी देख सकते हैं। आर्थिक आधार का पाठ्यक्रम विकास में क्या योगदान है, पाठ्यक्रम में सूचना प्रौद्योगिकी का क्या महत्व है, पाठ्यक्रम विकास में पुस्तकालय का क्या, क्या योगदान है, मापन और मूल्यांकन में अंतर पिछली बार पूछा गया है, इस बार भी आप थोड़ा पढ़ लेंगे, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। सह संबंध मैंने बताया है ना, सह संबंध आपको पढ़ना है, ये अच्छा टॉपिक है। इसके बाद आपको यहाँ पे लॉन्ग में क्वेश्चन मिलेंगे, ये आपके शॉर्ट थे, ठीक है, ये आपके शॉर्ट थे। ये क्वेश्चन हैं आपके सामने, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ हैं और सारे करने हैं। ऑल क्वेश्चंस आर कंपलसरी, आठ हैं, सारे करने हैं। और यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन मिलेगा चार नंबर का। जो सेक्शन ए है वो आपका होगा बत्तीस नंबर का। सेक्शन बी दो प्रश्न केवल करने हैं सेक्शन बी से, और एक क्वेश्चन बारह नंबर का, यानी सेक्शन बी आपका चौबीस नंबर का है। क्वेश्चंस हमारे सामने चार होंगे, करने केवल दो होंगे। पहला क्वेश्चन है प्रभावशाली शिक्षण में पाठ्यक्रम का क्या महत्व है, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है पाठ्यक्रम निर्माण के सिद्धांतों पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। ये इसमें टिक इसलिए लगे हैं क्योंकि मैं इसको पहले समझा चुका हूँ, वीडियो दे चुका हूँ। पाठ्यक्रम के विकास में दार्शनिक आधार एवं सामाजिक आधार की भूमिका बताइए। भारतीय संविधान में निहित शिक्षा से संबंधित संवैधानिक मूल्यों का वर्णन कीजिए। तो यहाँ पे हमारे सामने क्वेश्चंस इन्होंने दिए हैं, एक दो तीन चार, करने हैं केवल दो, ठीक है, लॉन्ग है ये, एक क्वेश्चन बारह नंबर का। Section C same section B रहेगा, इसमें भी केवल दो क्वेश्चन करने हैं, एक क्वेश्चन चार बारह नंबर का होगा। ऑप्शन में हमारे पास चार होंगे। केंद्रीकृत पाठ्यक्रम के विषय में आप क्या जानते हैं, इसके गुणों एवं दोषों को बताइए। पाठ्यक्रम समर्थित सामग्री के रूप में विभिन्न प्रकार की पाठ्यपुस्तकों, बाल साहित्य व शिक्षक हस्त पुस्तिकाओं का मूल्यांकन कीजिए। पाठ्यक्रम में मूल्यांकन की नवीन अवधारणा स्पष्ट कीजिए। वस्तुनिष्ठ प्रकार के परीक्षण एवं निबंधात्मक प्रकार के परीक्षण में अंतर कीजिए। सहसंबंध को परिभाषित कीजिए और शिक्षा में इसके प्रकार का उल्लेख कीजिए। ये था आपका 2020 का क्वेश्चन पेपर। इससे आपको आपको पूरा आइडिया मिल जाएगा कि किस प्रकार से क्वेश्चन पेपर आपका आएगा, अगर किस किसी प्रकार की कोई कटौती नहीं हुई तो। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। और आप अगले वीडियो में क्या चाहते हैं, मैं पेपर थर्ड पेपर फोर्थ तो क्लियर करूंगा ही करूंगा मेन Main Topics का। बाकी आप क्या चाहते हैं वो अपना एक कमेंट जरूर छोड़ के जाइए, तो उससे एक आइडिया मिल जाता है कि जो मेरे स्टूडेंट हैं वो क्या चाहते हैं, ठीक है। तो चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। और अगर आपने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम, ट्विटर पर फॉलो नहीं किया है तो वहाँ ज़रूर फॉलो कीजिए, ठीक है। Thank you. अपना कमेंट जरूर छोड़ के जाइए, अपनी राय जरूर दीजिए। Thank you.